ममी, पापा और सुसाइटे आज मेरा रिजल्ट आ गया और मेरे फिर से कम माकस आ गया मैंने आपको बताने की बहुत सी कोशी से की थी पर आपने उन सबों को नजर अंदाज कर दिया और दूसरे इंट्रेस्ट को दवा कर रख दिया मगर इसमें भी कसूर सिर्फ आप लोगों का नहीं है क्योंकि बात वहाँ से सुड़ू हुई थी जब मेरे टेंथ में अच्छे माकस आ गया थी पढ़ाई में अच्छे नंबर लाने की बज़र से माब आप तो छोड़ो आस परोस के दुकानदार आस पास की आंटी जिन्होंने तीन सालों से मुझसे बात भी नहीं की थी वो भी कह रही थी कि बेटा तुझे तो साइंस ही लेना चाहिए और तू तो इंजिनिरिंग ही करेगा यहां तक कि फैमली वालों ने भी ये डिसाइड कर लिया था तुमको तो साइंस ही लेना है और इंजिनिरिंग ही करनी है साला मुझे यह नहीं पता चल रहा था कि मैं अपने जिन्दगी खुद जीड़ा हूँ या उनका अदबुतला हूँ ऐसी बात नहीं है कि मुझे साइंस पसंद नहीं थी I love science, science is beautiful मुझे पढ़ना था science बट बस engineering करकर वो किसी के अंडर में जौब नहीं चाहिए था लेकिन मैं जब 11th में college में आया तो हमारे half-interested teachers साइंस तो पढ़ाते नहीं थे पढ़ाते भी थे तो एक robot की तरफ कम से कम समय में robot की तरफ जल्दी से जल्दी MCQs solve करवाते थे उन्हें इन सब चीजों से मतलब ही नहीं था कि किसी को कुछ समझ भी आ रहा है या नहीं उन्हें बस इन सब चीजों से मतलब था कि बस उन्हें fixed phases आजखत में करने थे और जो पहले से decided होते थे और अगर कलती से पूछने चले जाओ हिम्मत करकर motivated होकर तो ऐसे सो करेंगे जैसे कितने easy questions पुछे हो last में आकर तुम ही को ये बोलना पड़ जाएगा कि मैं ही समझने में कमजोड था उन्हें ये क्यों नहीं समझ आता कि जो topics वो cover कर रहे हैं वो topics revise वो चालिस year से कर रहे हैं और वो सब हम लोग पहली बार face कर रहे होते हैं लेकिन इन प्रोफेसरों के बीच कुछ ऐसे भी होते हैं जो अपना पूड़ा 100% देते हैं समझाने के लिए आइडेस पेक्टोज और अब आते हैं हमारे class के कुछ टॉपर्स जो की already किसी के guidance में होते हैं उसे समझने की पूसिस करो तो actually मैं पता चलता है कि वो भी जादा से जादा questions attempt के फीर में होते हैं कुझे नहीं अच्छे लगते हैं कुझे तक्टोग्या क्यों नहीं मेरे intelligence को मैं अपने इंट्रेस्ट वाल सब्चेक्ट से पूरा कर सकता था क्यों intelligence के लिए कुझे उस फीर में ही जाना था मैं कुछ अलग नहीं कर सकता था क्यों की सायथ हमारे society मापापा ने ये समझ लिया था कि बीना सरकाड़ी मापरी लिए हमारे बच्चे कि इस फीर में कुछ गह जाएंगे क्या अप्राइमेंट चॉप्स के हायर पैक्सस नहीं होते हैं उसे लाइफ से क्यों नहीं होती है क्या पैस्स को चॉप में बलवट करना पूरा था अगल्स का बात ऐसा लग़ा था तो से पूरे चंगल में मैं यह अकीला बैठा एक जानवर था तो अकीला हुआ तो पता लगा तेरा हिमत ही तरा साथ ही है और लड़ाई को ड़ने के लिए तरे साथ ही तरे लिए काफी है तो तो खुश तो नहीं अगर अपने आपसे पूर में जरूर किया तो से मैं सिर्फ कुद की सुनूगा और कुस्त अच्छा जरू करूँगा और कुछ दिन ये थोर्स रखकर फाइनली मैंने पाया कि मुझे सही में आस पड़ो तोस्त या और इबार किसी से कि बातों से कोई फर्क नहीं पढ़ रहा है अब तुम यही पूछ हो गया तुम्हारा पेट कैसे बढ़ेगा तो भाई कहीं न कहीं कोई न कोई तो ऐसा होगा ना जो मेरे स्किल्स को देखेगा मेरे क्रिटिवेटी को देखेगा मेरे इंटेलिजन्स को देखेगा सिर्फ मेरे सीजीपिय को नहीं हाँ कम माक्स आग है पर मैं जानता हूँ बहुत कुछ है करने को सीखने को जानने को सिर्फ मेरी माक्सिट ही कहती है ना कि मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा पर मैं जानता हूँ कुछ ना कुछ तो अच्छा जरूर कर लूँगा और मैंने डिसाइड कर लिया कि वही करूँगा जो दिल करेगा और कुछ तो अच्छा जरू करूँगा